ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ हिंदुस्तान को मिला नया धोनी, Rinku में छुपे हैं धोनी युवराज के गुण, नया धोनी जिताएगा 2024 का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप। तो नमस्कार दोस्तों, क्रिकेट के एक और नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आखिर कैसे ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टीम इंडिया को मिला नया धोनी, टीम इंडिया के किस बल्लेबाज में छुपे हैं धोनी और युवराज सिंह के गुण, और टीम इंडिया का कौन सा धाकड़ बल्लेबाज जिताएगा 2024 का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले यदि आप भी Rinku Singh को दिल से पसंद करते हैं तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेली जा रही पांच टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज के दूसरे टी ट्वेंटी मैच में टीम इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया को 44 रनों से हराकर लगातार दूसरी जीत दर्ज की। अब टीम इंडिया सीरीज में दो जीरो से आगे है। भारत ने पहली पारी में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चार विकेट पर 235 रनों का पहाड़ जैसा लक्ष्य खड़ा किया, जिसमें टीम इंडिया की ओर से यशस्वी जायसवाल ने तिरपन, ऋतुराज गायकवाड़ ने अंठावन, ईशान किशन ने बावन, Surya ने 19 और अंत में Rinku ने मात्र 9 गेंदों में तूफानी 31 रनों की नाबाद पारी खेली। वहीं इतने विशाल लक्ष्य का पीछा करने उतरी ऑस्ट्रेलिया की टीम ताश के पत्तों की भांति बिखरती चली गई और 20 ओवर में 9 विकेट पर एक सौ इक्यानवे रन ही बना पाई। प्रसिद्ध कृष्णा और रवि बिश्नोई ने तीन-तीन विकेट अपने नाम किए और टीम इंडिया ने 44 रनों से जीत हासिल की। वहीं दोस्तों, इस जीत का जो मुख्य श्रेय है वो हमारे बल्लेबाजों को जाता है, जिन्होंने ऑस्ट्रेलिया जैसी मजबूत टीम के खिलाफ शानदार बल्लेबाजी करते हुए 235 रनों का पहाड़ जैसा लक्ष्य खड़ा किया। जी हां दोस्तों, भारतीय टीम की ओर से टॉप ऑर्डर के जो तीन बल्लेबाज थे उन सभी बल्लेबाजों ने 50 जड़ी। वहीं दोस्तों, Rinku Singh ने अंत में आके ताबड़तोड़ फिनिशिंग टच प्रदान किया। सबसे पहले बता दें यशस्वी जायसवाल, तो जायसवाल ने तिरपन रनों की पारी खेली, इन्होंने 25 गेंदें ली, नौ चौके दो छक्के लगाए। ऋतुराज गायकवाड़ ने अंठावन रन बनाए, ईशान किशन ने बावन रनों की पारी खेली। Suryakumar Yadav ने भी 10 गेंदों पर 19 रन बनाए, हालांकि वो बड़ा शॉट खेलने के चक्कर में आउट हो गए। Rinku Singh ने महज 9 गेंदें खेली और 31 रनों की तूफानी पारी खेली। इस पारी के दौरान Rinku ने चार चौके और दो छक्के जड़े। साथ ही दोस्तों, इस पारी के दौरान Rinku Singh का जो स्ट्राइक रेट रहा वो साढ़े तीन सौ के लगभग रहा, यानी कि Rinku ने किस प्रकार से ऑस्ट्रेलिया के सामने बल्लेबाजी की और मतलब 10 से कम गेंदों में 30 रन के पार पहुंच गए। दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ Rinku Singh की बैटिंग देखकर लग रहा था कि टीम इंडिया को एक नया धोनी मिल गया है, क्योंकि पहले जो टीम इंडिया के लिए धोनी इसी प्रकार का काम करते थे और काफी देर से टीम इंडिया को एक नए फिनिशर की तलाश थी जो टीम इंडिया के लिए संयम से और अंत में जो जिस, जिस प्रकार से रन चाहिए हो उस प्रकार की बल्लेबाजी कर सके। और Rinku Singh बखूबी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पहले दो मैचों में ऐसा कारनामा कर चुके हैं। पहले मैच में तो उन्होंने बाद में बल्लेबाजी करते हुए टारगेट को एक शानदार तरीके से अचीव किया, एक शानदार छक्का लगाते हुए मैच को जिताया। वहीं दोस्तों, आज जब पहले बल्लेबाजी करनी है टीम इंडिया को करनी होती है और एक शानदार लक्ष्य टारगेट सेट कर रही होती है, तो भी Rinku Singh ने महज 9 गेंदों पर 31 रन जड़कर यह बता दिया कि Rinku Singh टीम इंडिया के एक बेहतरीन फिनिशर के उम्मीदवार हैं और उनसे आगे शायद कोई नहीं। वहीं दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हो कि वर्ल्ड कप में केएल राहुल ने जिस प्रकार की ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ बल्लेबाजी की थी, राहुल ने 107 गेंदें खेली थी और उस पारी के दौरान, हालांकि वो वनडे था लेकिन इतना धीमे खेले थे राहुल, उस पारी के दौरान उन्होंने केवल एक चौका लगाया था, छक्का तो दूर की बात है। और यहां पे जो Rinku Singh है इन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ महज 9 गेंदें खेली हैं और इन 9 गेंदों के दौरान Rinku Singh ने 6 बाउंड्री लगाई, 350 के स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी की और 31 रनों की नाबाद पारी खेली। मतलब आप समझ सकते हो कि Rinku Singh की जो फिनिशिंग है उसमें कितना फर्क है केएल राहुल के मुकाबले, यानी कि Rinku Singh एक अलग ही लेवल की बल्लेबाजी कर रहे हैं। काश Rinku Singh वर्ल्ड कप में आ जाते तो नतीजा कुछ और ही होता। चलो जो बीत गया सो बात गई। अब दोस्तों आने वाला है 2024 का वर्ल्ड कप और हमें अब प्रे करना है कि Rinku Singh को टीम में रखा जाए। मतलब यार टीम में रखे रखना ही चाहिए, इतना शानदार बल्लेबाज, इतना शानदार फिनिशर टीम में यदि ना हो तो फिर यार वो bcci की मतलब क्या ही बताएं। तो दोस्तों आपके अनुसार क्या Rinku Singh को वर्ल्ड कप 2024 की प्लेइंग 11 में शामिल किया जाना चाहिए या फिर नहीं? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय सिया राम।